वित्त मंत्री Nirmala Sitharaman ने संसद में 2022-23 का आम बजट पेश कर दिया है। बजट में पीएम गति शक्ति मास्टर प्लान का जिक्र किया गया है। Nirmala Sitharaman ने कहा है कि बजट 2022-23 अगले 25 साल की बुनियाद तय करे, तैयार करेगा। साथ ही कहा कि 60 लाख नौकरियों को दिया जाएगा और गरीबों को अस्सी लाख रुपए, 80 लाख घर दिए जाएंगे। वहीं क्रिप्टो करेंसी को लेकर कहा है कि क्रिप्टो करेंसी से होने वाली इनकम पर 30% का टैक्स लगेगा, 1% टीडीएस भी कटेगा। इसके अलावा कहा गया कि टैक्स रेट में पूरा पैसा जब्त किया जाएगा, यानी कि टैक्स रेट में जो भी पैसा मिलेगा उसको सरकार जब्त करेगी। तो बजट में 25 साल का ब्लूप्रिंट रखा गया है। बजट की बड़ी बातें आपको हम बता रहे हैं। 60 लाख लोगों को नौकरी देने का लक्ष्य रखा गया है। हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर को मजबूत किया जाएगा। एलआईसी का आईपीओ जल्द आएगा। इस बजट की बड़ी बातें आपको हम बता रहे हैं। एक साल में 25,000 किलोमीटर हाईवे बनेंगे, 100 गति शक्ति कार्गो टर्मिनल बनेंगे। निजी निवेश को बढ़ावा देने का लक्ष्य भी सरकार ने रखा है। इसके साथ ही एमएसपी पर किसानों से रिकॉर्ड खरीदारी की जाएगी। 3 साल में 400 वंदे भारत ट्रेन चलाने का लक्ष्य रखा गया है। 5 नदियों को आपस में जोड़ा जाएगा। 130 लाख एमएसएमई को अतिरिक्त कर्ज देने का प्रावधान किया गया है। 750 नए ई लैब्स बनेंगे। गांव और शहरों में 80 लाख नए मकान बनाने का लक्ष्य तैयार किया गया है। 2022-23 में चिप वाले ई पासपोर्ट बनेंगे। शहरों में इलेक्ट्रॉनिक, इलेक्ट्रिक जो वाहन हैं उनको बढ़ाया जाएगा। बैटरी अदला बदली पॉलिसी बनेगी। दिव्यांग के माता पिता को टैक्स में छूट देने का फैसला भी सरकार ने किया है। इसके साथ ही कर्मचारियों की पेंशन में टैक्स की छूट रहेगी। एनपीएस में 14% केंद्र और राज्य का योगदान होगा। क्रिप्टो करेंसी पर इनकम जो होगी उस पर 30% टैक्स लगाने का फैसला किया गया है। क्रिप्टो करेंसी पर 1% टीडीएस भी कटेगा। तो बजट में 25 साल का ये ब्लूप्रिंट रखा गया है। ये बड़ी जानकारी आपको यहां पर दे रहे हैं। आज जो बजट पेश किया गया है उस बजट में क्या कुछ खास रहा है ये आपको यहां पर हम ग्राफिक्स के जरिए आपको बता रहे हैं। इस बजट की जो बड़ी बातें हैं वो भी यहां आप देख पा रहे हैं। आज जो बजट पेश किया गया है साल 2022-23 का, ये अपने आप में महत्वपूर्ण बजट और एक संतुलित बजट इसको आप कह, कह सकते हैं। एक संतुलन बनाने की कोशिश सरकार की ओर से की गई है। न सरकार ने बहुत ज़्यादा दिया है और न ही आम लोगों के ऊपर कोई बहुत ज़्यादा अतिरिक्त बोझ इसमें डाला गया है। खासतौर पर जो मिडिल क्लास है उसको ज़रूर थोड़ी सी निराशा हाथ लगी है, क्योंकि इनकम टैक्स जो स्लैब है उसमें किसी तरह की कोई बदलाव उसमें नहीं किया गया है। इसके अलावा अगर हम एग्रीकल्चर सेक्टर की बात करें तो आ, खेती किसानी करने वाले लोगों के लिए भी एक बड़ी राहत के बाद बात आज देखने को मिली है और वो ये है कि जो खेती का सामान है उसको सस्ता करने का फैसला सरकार ने लिया है। तो इस बजट की जो बड़ी बातें हैं वो यहाँ पर हम लगातार आपको बता रहे हैं कि सरकार ने क्या कुछ आज ऐलान किए हैं। जब वित्त मंत्री Nirmala Sitharaman आज सदन के अंदर बजट भाषण पढ़ रही थी तो उन्होंने क्या कुछ ऐलान किए हैं, क्या कुछ बड़ा ऐलान रहा, ये यहाँ पर आपको हम लगातार बता रहे हैं। एनपीएस में चौदह फीसदी केंद्र और राज्य का योगदान रहेगा। क्रिप्टो करेंसी पर जो इनकम होगी उस पर तीस फीसदी टैक्स लगाने का फैसला किया है। क्रिप्टो करेंसी पर एक फीसदी टीडीएस की बात कही है। तो सरकार का ये मानना है कि ये बजट एक साल दो साल का बजट नहीं है, बल्कि ये बजट हम 25 साल 25 साल का बजट लेकर चल रहे हैं, यानी कि 25 सालों का एक ब्लूप्रिंट ओवरऑल अगर आप इस बजट को देखेंगे तो वो आपको इसमें देखने को मिलेगा।